Taunting का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Taunting का अर्थ होता है टोंट करते हुए होना या टोंट करने वाला, यानी कि टोंट का ही प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी आईएनजी फॉर्म होती है Taunting. और टोंट का अर्थ होता है ताना देना, हंसी उड़ाना, कटाक्ष करना, उपहास करना, मजाक उड़ाना, निंदा करना, चिढ़ाना या बुरा भला कहना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि लड़के को ताने मारने में उसे परपीड़क आनंद मिलता था, तो आप कहेंगे he took sadistic pleasure in taunting the boy, he took sadistic pleasure in taunting the boy. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह उसे तब तक ताने देती रही जब तक कि वह अपना आपा नहीं खो बैठा, तो आप कहेंगे she went on taunting him until he lost his temper, she went on taunting him until he lost his temper.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।